वी गुड़ुमार्णीं बच्चों और जेपी जुनियर है स्कूल में आपका स्वागत है आज हम आपको जो है सब्जेक्ट पढाने जा रहे हैं क्लास एक का सब्जेक्ट पढाने जा रहे हैं आपका चेप्टर फर्स्ट है रिसोर्स अफ इंडिया आपका जो बुक है वह आ आपका समाजिक बोद आया है वो पेंदर राजवनसी का यह आप इस बुक को ले सकते हैं ठीक है तो अपको पढ़ाने जा रहे हैं फर्स्ट चप्टर भारत के संसाधन जो हमारे बहुत ही उपयोगी होता है वह अगर हमारे भारत में संसाधन होते हैं अनेकों अंधर लेकिन जो मनुष्य के लिए जो बहुत उपजयोंगी संसाधन होते हैं वह आपको बताने जा रहे हैं तो मनुष्य की जो आर्थिक विकाश होता हैं मनुस्ट्र की आर्थिक विकास होती है वो अनेक संसाधनों यानि अक निस्चित संसाधन पर नेचुरल संसाधन नेचुरल driven actually मनुस्री की जो आर्थिक परविस्तिती होती है वो फ्राफिक संसाधन पर zenfao होते हैं हमारा इस प्रतीवी पर इस देश में जो प्राक्तिक संसाधन होटें हैं बहुत ही मत्त पून होते हैं हमारे प्राक्तिक संसाधन कौन कौन से ओते यह आप देख लिए नेचुरल टिशोर्सेज नेक्चुरल रिसोर्सेज जिसको हम लोग प्राक्टिक संसाधन करते हैं नेक्चुरल रिसोर्सेज में हमारा सबसे फर्स टाइम जो आता है वह हमारा आता है भूमी लैंड और भूमी आता है नेक्चुरल रिसोर्स दोरा के द्वरा निर्मित किया गया है वह सारा छीज नेचुरल टाइप का निर्मित किया गया हम वह हमआरे के लिए वह मनुस्री का राने केलिए जीवोग के लिए हमें क्या करता है भूमी की आफशकता होती है सबसे मनुस्री को अगर रहना है तो न को भूमी जगह चये जमीन चाहिए जिसके वजए से वह अपने घर को बनाकर शुरक्षित राज के तो हमारा लेंड सबसे पहले और तो हमारा आगे ओर होता है मिट्टी नेक्सट आता है हमारा स्वाल इसको इंदी में बोलते हैं मिर्दा मिट्टी भी हमारे लिए बहुत ही जरूरी होता है और यह आपको उन्हें साइन्स में First Chapter में बताया सबसे बड़ा इंपर्टेंट रोल जो है स्वाइल का भी होता है यह किसमें आते हैं नेचुरल रिसोर्सेज में आते हैं इसमें नेचुरल रिसोर्सेज में सबसे इंपोर्टेंट होता है सबसे फर्स्ट लैंड भूमी रने का स्थान कबड़ेशन में सबसे सब्सक्र forbidden जाधा होता है लेकिन जो रिसोर्सेज की मात्रह कम होती जा और वहीं पापॉलेशन कम हो तो रिसोर्स मतलब कभी किसी चीज के लिए जगड़ा नहीं होता है तो चीज क्या है हमारा रिसोर्सेश कम है पापुलेशन ज्यादा तो आदमी जो है अपने मनुश्य जो है आपस में जगड़ा करने लेते हैं ने यह उन पोछ यह चीज है इसे यह प्राब्लम क्रिएट यह अधा है और यह हमारा जो करी चाँज पर पापुलेशन का भी बहुत बड़ा एफेक्ट पड़ता है हमारे कंट्री में इससे क्या होता है पापुलेशन अगर ज्यादा रहता है तो आधर शोर्सेश कम होती है से मिलती है जो हमें संसाधन मिलती है वो बहुत कम मातर में युज़ करना पुधते हैं तो इस तरह से हमारा ही लैंड हुता है स्वाइल होता है मिट्टी होता है और हमारा नेक्सलिक आता है आ सेंट कि इसको वलता है ज़ल कि वाटर जो होता है बहुत ही इंपर्टेंट रूल ये भी होता है इसमें क्या होता है कि अगर art है उसको सबसे इंपर्टेंट रूल जल की आर शक्ता, उस सबसे और09 양ल की आरफ होती है तो उस जम के देना जो एनिमल होते वह ङूभिषकों नहीं रह पाएंगे जो उन और को क्या होता है जल क्या सब्सक्राइब के बयों को वेस्ट होता है उनको ऊप्योग कैसे करना चीये किस तरह से करना चीये ये आपको स्तिते तोपिक में GUY पढ़ा इस से इना पीचल वहरे टापिक में पढ़ाएंगे इस तरह से क्या बेनले जो होते हैं भूमि यह यह लैंड श्वाइल बिर्दा और वाटर जनति ऑब हैं और भी वनस्पति होते हैं जीव जन्त होते हैं और भी जो रेकिन यहमारा मेटीकों को मेन पढ़ना अभोर तीन तरह कि अब मेट संसादु बोवी संसादुपे दो ducks इन तीनों के बारे में झम्कों अच्छी तरीके से पढ़ना थे सबसे करें को सबसे पहले हम नेचिरल रिसwnieं vitamin आपको पाड़ाने जा रहा है पूम अ के बारें पूमinka पूमी के बारे लेंड रिसोरशीज मुदिस यानी भूमी संसाधन कि भूमी संसाधन आपको बताया थे भूमी मनुष्य के लिए सबसे प्रतम जो यूज करने वाला है उपयोग करने वाला है जिसमें हम घर बनाकर आवास रह सकते हैं और भूमी जो है बहुत सारे जगह पे आप देखें होंगे कि भूमी का कोई बड़ा रोल नहीं होता है जै बहुत सारे जगह पर देखेंगे बंजर भूमी होता है जहां पे कुछ बोया ना जा सके जहां कुछ पेड़ पावदे काट करने के लिए ठीक है तो यह भूमी और जो मैं भूमी और भी हो शकता होती है भूमी हमारा जो सबसे बड़ा इंप्रेंट होता है खेत को उपजा लों करने के लिए भूमी बहुत ही important होता है भूमी जो होता है वो मनुष्य को भूमी पर फसल उगाने के लिए बीज बोने के लिए यह सब की आवशक्ता पड़ती है अगर यह सब ना करें तो भूमी जो होता है बंजर भूमी यानि कुछ भी नहीं का जाते है उसको थैनि लिलाओ और वी सारे ऍथे आपको पतार आँगे तो यह हमारा जो हता है भूमी पर इस合त में चीज के लिए लोगी हुज करते वह भी कर अलग अलग वुशेशं महत वहंत हुप पूर्टी करने की जैसे अगर भूमी है तब हमलोक फसल होगाते हैं उससे क्या होते हैं आणास प्राप्त होता है और और जो हैंлов透 से इस इत्याह नहीं पर्त यह तो यह वह प्रांपतर नहीं भूमी के द्वारा और में सबस्तियां सबस्ते हैं और घूächlich गरे देके होगे कछे कंचे मंचे में तो यह सब क्या है भूमी यानि लैंड रहेगा तब ही हो हम लोग के रहने के लिए सुटेबूल उपाया है इससे हम लोग आवास रह सकते हैं या अच्छे तरीके से रह सकें यहीं भूमी होता है हमारे भूप्रिष्ट के कुल छेत्रपल लगबग भाग भूप्रिष्ट के हमारे इंडिया में हमारे देश में 30 परसेंट होते हैं यानि जो पूरा भूमी जो आपकर हम बहुए जाते हैं सब मात 30 परसेंट या लेकिन जो विश्व में world में population हमारी है मैं जो population जन संख्या है वर्ल में हमारा 90 परसेंट है इससे आपको क्लियर पता चल जा रहा है कि हमारे आर्थिक यानि हमारी जो संसाधन है वो कितना वीक कितना कमजूर यानि पापुलेशन की जो शंक्या होती है वो बढ़ते जा रहे हैं लेकिन जो रिसोर्स होते हैं वो मात्र 30 परसेंट ही है है जहां आप एलोक बोते हैं खाते हैं जाओ बनाते हैं आतर 30 पर सेंट है लेकिन वर्लamm में जो है और 90 Pशेंट पिपूल जो हारने रहने लिदे है किाया है । में होता है प्पुलेशन को यह उन्जल संक्या को बहुत सारे प्राब्लमों का सामना करना पड़ता है जिससे उनको हर समान लेने में एक प्राब्लम होती है कपड़ा की दुकान पर वहां पर बहुत सारे बेड लगें बोलेगा आपको दस में टूखने के लिए पाइंट में तो क्या है हमारी पॉपलेशन संक्या बढ़ती जा रही है लेकिन जो हमारे पास संसाधन कम होते जा रहे हैं और वहां पर काम करने वाले भी कम होते जा इस से जो है हमें संसाधन की कमी होती जा रहे हैं तो इस तरह से हमारा जो हमारा आपको करने का मतलब यह जो भूपिष्ट का जो चेत्रपल यानि जो एरिया होता है वह मात 30% ही होता है जो ओमलुक बहुए जाता है तो ठीक है 30% ही लैंड होता है इस तरह से हमारा भी नेचुरल इससकि बारे में प्ढ़ाए और भी इसमें लेंण rhileaus की बारे में पढ़ाएंगे लेकिन आपको यह आपको नेक्च्ट विडियो में पढ़ाएंगा आज यह आपको बहुत अच्छा टॉपिक लगा होगा औरians理 प्रस्टाइम आपको पढ़ाने जा रहे हैं यहां पर आनलाइन और चैप्टर फर्स्ट रिसोर्स अफ इंडिया अब इन देश में हमारे कैसे कौन कौन से साधन होते हैं जो हमारे लिए मनुष्य के लिए एनिमल के लिए उपयोगी होते हैं जिससे उनका विकास हो सके उनका उनका विकास हो सके वह आगे उनका पर सके डिफर सके ठीह हमारी सब डिसोर्स के बारे में अभी पढ़ा यार विख अब को me pricing yeah अभी अभी है स्टार्टिंग में जो आपको समझ मेना है वो आप पूछ सकते हैं सुमेंदो सर के मॉइल पर वाट से पर सकते हैं थैंक यू थैंक यू सो मुच